नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में मैं लेकर आ गया हूं SSC MTS जिसका पेपर आज आपके 5 अगस्त को हुआ है। तो इसके प्रथम पारी में पूछे गए मेरे को टोटल 25 जीके में से 23 जीके यहाँ पे हूबहू क्वेश्चन मिल चुके हैं। इस बात पर एक लाइक ज़रूर बनता है। जो भी क्वेश्चन होंगे वो आपके 100% रियल और ऑथेंटिक होंगे। और यदि आज आपका पेपर सेकंड शिफ्ट या फिर थर्ड शिफ्ट में है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए आपके पारी में कौन से क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं, स्पेशली जीके के। तो आपके सामने 5 अगस्त की प्रथम पारी का पहला क्वेश्चन, यूके भारत के संबंधों को आगे बढ़ाने वाली 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं में से कौन सी भारतीय महिला यहाँ पे शामिल है? जो यूके और भारत के संबंध को आगे बढ़ाने वाली 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की लिस्ट है, इसमें से कौन सी भारतीय महिला शामिल है? तो ये हैं दोस्तों वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण हैं और इसी लिस्ट में ब्रिटेन की सबसे वरिष्ठ कैबिनेट मंत्री पेनी मोर्डंट भी शामिल है। अगला क्वेश्चन, हिंदी राजभाषा किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो भारत की राजभाषा जो हिंदी है वो दर्जा दिया गया है, कौन से अनुच्छेद में ये उल्लेखित है? तो अनुच्छेद 343 है। इसके अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि आपकी देवनागरी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार एंड पीस के लेखक कौन है? वार एंड पीस जो नोवेल हैं इनके लेखक हैं लियो टॉलस्टॉय जो कि रसिया के ऑथर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 70वीं लोकसभा के वर्तमान जो लोकसभा है उसके स्पीकर कौन है? तो ओम बिरला जी हैं 70वीं लोकसभा के स्पीकर। बात करें प्रथम लोकसभा के स्पीकर की तो वो थे गणेश वासुदेव मावलंकर। बाकी इन सभी क्वेश्चंस की आपको pdf फाइल टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। अगला सवाल, डेबिट कार्ड में कितने डिजिट होते हैं? तो डेबिट कार्ड होता है जो आपके एटीएम कार्ड होता है उसमें टोटल 16 डिजिट होते हैं, जिसमें शुरुआत के 6 डिजिट है वो बैंक के बारे में बताते हैं कि कौन सी बैंक का ये डेबिट कार्ड है, यानी बैंक आइडेंटिफिकेशन नंबर होते हैं। और बाकी बचे हुए जो 10 डिजिट होते हैं वो आपकी यूनिक अकाउंट नंबर होते हैं। अगला सवाल है, सबसे ज़्यादा बार बजट पेश करने वाले वित्त मंत्री कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर जाने उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आप 2019 में एसएससी और रेलवे के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए बेस्ट स्टडी मटेरियल रहेगा। 2018-19 में टीसीएस कंपनी के द्वारा पूछे गए सभी पेपर के ऑफिशियल यहाँ पे आंसर की आप देख सकते हो। SSC CGL 2019, 10+2 2018, GD 2019, CPO 2019, MTS 2017 और 10+2 2019, इन सभी छः एग्जाम की आपको pdf फाइल डिस्काउंट डील के तहत मात्र सिक्सटी रुपये मिल रही है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेमेंट की लिंक है, पेमेंट होने के बाद यहाँ पर आप व्हाट्सएप कीजिए, आपको तुरंत pdf फाइल मिल जाएगी। इसी प्रकार यहाँ पे रेलवे के सभी पेपर अवेलेबल हैं, जिसमें आपके रेलवे जेई 2019 हैं, एनटीपीसी 2016, ग्रुप डी 2018 के सभी 135 पारी, एसआई कांस्टेबल।
A L P C B T first और ट्रेडमैन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहाँ से आप पेमेंट करने के बाद व्हाट्सएप कर सकते हो। तो सबसे ज़्यादा बार बजट पेश किया है मोरारजी देसाई ने किया है। देसाई ने 10 बार देश का बजट पेश किया था, जिसमें से आपके 8 तो सालाना आम बजट थे और 2 अंतरिम बजट थे। और मोरारजी देसाई जिनका जन्मदिन आता है 29 फेब को, तो इसी दिन इन्होंने 2 बार बजट पेश किया था, पहली बार 1964 में और दूसरी बार 1968 में। इस कारण उनके बजट को बर्थडे बजट भी कहा जाता है। अगला सवाल है, पानी में किस तत्व की अशुद्धि से कैंसर होता है? तो पानी में आर्सेनिक की अशुद्धि के कारण कैंसर रोग होता है। राष्ट्रीय ध्वज है ये कब अपनाया गया था? तो राष्ट्रीय ध्वज को एडॉप्ट किया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। बात करें राष्ट्रीय ध्वज को किसने डिजाइन किया था, तो पिंगाली वेंकैया ने डिजाइन किया था। और सबसे पहले जो फहराया गया था वो 1923 को ये प्रथम बार फहराया गया था। और एक क्वेश्चन बहुत बार आया है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कि राष्ट्रीय ध्वज का अनुपात क्या होता है चौड़ाई और लंबाई का। तो यहाँ पे चौड़ाई जो ऊंचाई है और आपकी लंबाई है, तो लंबाई और ऊंचाई का अनुपात है तीन रेशियो दो, जिसमें 3 तो आपकी लंबाई है, 2 है यहाँ पे ऊंचाई। तो ये अनुपात भी आपको ध्यान में रखना है। अगला सवाल है, सिखों के पांचवें गुरु कौन थे? तो गुरु अर्जुन देव थे सिखों के पांचवें गुरु। बात करें सिखों के प्रथम गुरु की तो वो थे नानक देव। और अंतिम गुरु जो सिखों के 10 गुरु हुए हैं, इसमें से 10वें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह और इन्होंने ही खालसा पंथ की स्थापना की थी। क्वेश्चन आ जाए खालसा पंथ की स्थापना किसने की, तो गुरु गोविंद सिंह ने की थी। एक क्वेश्चन था, टाइम ट्रायल किस खेल से संबंधित है? टाइम ट्रायल जो आपकी स्पोर्ट का टर्म है ये साइकिलिंग से संबंधित टर्म है। और दोस्तों आपके S S C ten plus two में 2019 में क्वेश्चन आया था कि वेलोड्रोम है, ये जो टर्म है किस खेल से है, तो साइकिल की, ये भी साइकिलिंग की टर्म है। साइकिलिंग ट्रैक को बोला जाता है वेलोड्रोम। अगला सवाल है, 2018 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड किसे मिला है? तो 2 खिलाड़ियों को दिया गया है, एक तो क्रिकेटर विराट कोहली को और एक दिया गया है वेट लिफ्टर मीराबाई चानू को। और मीराबाई चानू की बात करें तो इन्होंने 2018 में कॉमनवेल्थ गेम में गोल्ड मेडल जीता था। और राजीव गांधी जो खेल रत्न पुरस्कार है ये भारत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा खेल पुरस्कार है, जिसमें जो पुरस्कार राशि दी जाती है वो 7.5 लाख रुपए की दी जाती है। एक क्वेश्चन था यहाँ पे कि बाण भट्ट हैं उनकी रचना कौन सी है? आपके ऑप्शन में कादम्बरी था, करेक्ट हो जाएगा। कादम्बरी किसकी रचना है? तो बाण भट्ट की है। कादम्बरी संस्कृत साहित्य का एक महान उपन्यास है। एक क्वेश्चन था, उड़ीसा की प्रमुख पेंटिंग कौन सी है? पटचित्र आपके ऑप्शन में था, करेक्ट होगा आपके। उड़ीसा की प्रमुख पेंटिंग है पटचित्र। प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो ये आपके कुपोषण का रोग है, क्वाशियोरकर, और एक मरसमस भी होता है, दोनों ही कुपोषण के रोग हैं प्रोटीन की कमी से होने वाले। संविधान में कुल कितनी शेड्यूल है? तो संविधान में टोटल यहाँ पे देखिए मूल संविधान की बात करें तो मूल संविधान में 8 तो आपकी शेड्यूल थी, तीन सौ अनुच्छेद थे और 22 भाग थे। और वर्तमान में बात करें तो वर्तमान में संविधान में टोटल 448 आर्टिकल हैं, 25 यहाँ पे भाग आपके भाग है और 12 अभी अनुसूचियाँ हैं। तो वर्तमान में अनुसूचियों की बात करें तो 12 है, मूल संविधान में 8 थी। और आप मेरे को नीचे कमेंट करके बताइए अभी तक कितने संविधान संशोधन हो चुके हैं। अगला सवाल, इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? तो इलेक्ट्रॉन की खोज की थी अठारह सौ सत्तानवे में जे जे थॉम्सन ने की थी। बात करें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के खोजकर्ता की तो न्यूट्रॉन की खोजकर्ता है जेम्स चैडविक, इन्होंने 1932 में इसकी खोज की थी और प्रोटॉन के है गोल्डस्टीन एवं रदरफोर्ड। अगला सवाल, गुलाम वंश के संस्थापक कौन थे? तो गुलाम वंश के दोस्तों संस्थापक थे कुतुबुद्दीन ऐबक थे और इनका जो शासनकाल रहा है वो 1206 से 1210 तक रहा है। और गुलाम वंश की बात करें तो गुलाम वंश का काल रहा है 1206 से 1290 तक। तो प्रथम शासक या फिर संस्थापक थे कुतुबुद्दीन ऐबक। और यहाँ पे दिल्ली सल्तनत की बात करें तो टोटल पाँच वंश थे। तो पहले यहाँ पे गुलाम वंश हो गया, उसके बाद यहाँ पे वंश आया था खिलजी राजवंश। तो खिलजी राजवंश जिसका काल 1290 से 1320 रहा है और इनके जो प्रथम शासक थे वो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी थे। और उसके बाद जो आपका वंश है वो है तुगलक राजवंश है, 1320 से 1414। इनके प्रथम शासक थे गियास अल-दीन तुगलक, गियास अल-दीन तुगलक थे। और उसके बाद वंश आपके सईद राजवंश है, बारह चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक खिज्र खां इसके प्रथम शासक थे। और जो लास्ट यहाँ पे वंश है आपका लोधी राजवंश है और लोधी राजवंश के जो प्रथम शासक थे बहलोल लोधी थे और इसका काल रहा है चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक, यानी दिल्ली सल्तनत है जो कि बारह सौ छह से लेकर आपके पंद्रह सौ छब्बीस तक दिल्ली सल्तनत का काल रहा है। एक क्वेश्चन था आपके पार्शियन, जो पारसी हैं इनके नए वर्ष को क्या कहा जाता है? तो पर्शियन है, इनके नए वर्ष को कहा जाता है नौरोज। क्या बोला जाता है? नौरोज बोला जाता है। नौरोज होता है इनका नया साल। अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? तो ये क्वेश्चन आपके पूछा गया था, अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? तो ये ऑप्शन थे चार, इनमें से आपका करेक्ट होगा सिंधु नदी। सिंधु नदी है जिसका उद्गम होता है तिब्बत के मानसरोवर के निकट सिनका बाब नामक जलधारा से इसका उद्गम होता है सिंधु का, और ये अरब सागर में गिरती हैं। और यहाँ पे प्रमुख नदियों की बात करें जो अरब सागर में अपना पानी छोड़ती हैं तो उसमें लूनी है, साबरमती, माही, नर्मदा, तापी, मांडवी, जुआरी, सारावती, गंगावेली, पेरियार और भरतपुरवा है प्रमुख नदियाँ। और दोस्तों एक क्वेश्चन बहुत बार आता है कि कौन सी भारत की चार नदियां हैं जो आपकी बंग खंबात की खाड़ी में गिरती है? तो खंबात की खाड़ी में गिरने वाली चार नदियां हैं समानता यानी साबरमती, माही, नर्मदा और तापी नदी है। और बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रमुख नदियों की बात करें तो ब्रह्मपुत्र, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, महानदी और गंगा नदी है जो कि बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं।
एक आपकी क्वेश्चन था, जो दलदली मिट्टी है वो किस राज्य में नहीं पाई जाती है? दलदली या फिर इसे मार्च मिट्टी भी बोला जाता है। तो मार्श या दलदली मिट्टी है ये कहाँ पर पाई जाती है? तो ओडिशा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, बिहार और उत्तराखंड में प्रमुख रूप से पाई जाती हैं। इसके अलावा जो ऑप्शन में था वो आपके करेक्ट होगा, जहाँ पर नहीं पाई जाती हैं दलदली मृदा, तो ये उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, बिहार और उत्तराखंड में पाई जाती हैं। एक आपके सवाल था 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग भारत का जो जनसंख्या घनत्व है वो है तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, एक वर्ग किलोमीटर में तीन सौ बयासी व्यक्ति। और इससे पहले जो 2001 में जनगणना हुई थी उसके अनुसार 324 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर घनत्व था, जो कि बढ़ गया है यहाँ पे। और सबसे ज़्यादा की बात करें, बहुत बार क्वेश्चन आता है, सबसे ज़्यादा घनत्व किस राज्य का है? तो वो बिहार का है, एक हज़ार एक सौ छः व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। सबसे कम अरुणाचल प्रदेश का है, सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। एक आपके सवाल था, पास्कल किसकी इकाई है? तो दाब की इकाई है पास्कल। दाब बराबर सूत्र की बात करें तो बहुत बार यहाँ पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनता है, दाब बराबर बल बटा आपकी क्षेत्रफल होता है और इसकी दाब की इकाई है पास्कल। कौन आरबीआई के गवर्नर नहीं थे? ये चार ऑप्शन दिए गए थे जिसमें करेक्ट होगा सुनील अरोड़ा है, ये आरबीआई के गवर्नर नहीं रहे हैं। मनमोहन सिंह रह चुके हैं, अर्जुन अर्जित पटेल आपके रह चुके हैं, उर्जित पटेल और वाई वेणुगोपाल रेड्डी भी रह चुके हैं। सुनील अरोड़ा की बात करें तो ये वर्तमान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर है इंडिया के। और वर्तमान आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास हैं। और प्रथम आरबीआई के गवर्नर की बात करें तो वो थे ओसबोर्न स्मिथ। और तो इस टाइप से आपके जो 23 क्वेश्चन यहाँ पे मेरे को रियल मिले हैं क्वेश्चन, वो मैंने आपको बता दिए हैं। इस बात पर एक लाइक कर दीजिए और आज आपका पेपर है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए आपके सेट में कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। यदि आज आपका नहीं है पेपर तो भी कमेंट कीजिए कि आपका पेपर कब है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट जो ऑल शिफ्ट की वीडियो है आपको मिल जाएगी साढ़े आठ बजे तक, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर देना। धन्यवाद।